हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल आप सभी के Dear Students. नवदीप सर की PHYSICS की क्लास में आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों। तो देखिए प्यारे बच्चों, आज दोबारा से आपकी क्लास बहुत दिनों बाद स्टार्ट कर रहा हूँ मैं, और जो बीच में गैप पड़ गया उसके लिए बहुत सॉरी आप सभी से। लेकिन मैंने आपको पहले ही कहा था क्लासेस स्टार्ट करने से पहले कि हो सकता है मैं रेगुलर रहूँ या ना रहूँ, लेकिन जब भी मुझे टाइम लगा करेगा मैं आपको क्लास प्रोवाइड किया करूँगा। तो अब बहुत से बच्चों के मैसेज और कमेंट आ रहे थे कि सर आप क्लासेस दोबारा स्टार्ट करो। तो बिल्कुल अपने वहीं से जो फर्स्ट यूनिट अपनी चल रही थी उसके बिल्कुल लास्ट में दो तीन टॉपिक बचे हैं वो कर रहे हैं। तो CORIOLIS FORCE अपना मेन टॉपिक था, और CORIOLIS FORCE में जो आज का अपना टॉपिक है, प्रीवियस जो टॉपिक था वो मैंने बोर्ड पर करवाया था और उसमें अपने पढ़ा था कि अगर अपने क्या करें, ऊपर से किसी नीचे किसी ऑब्जेक्ट को फेंकें, मतलब ऊपर से पकड़ रखा है नीचे उसको फेंकें, तो उस पर CORIOLIS FORCE किस साइड लगेगा, कोरियोलिस बल किस साइड लगेगा और कोरियोलिस डिस्प्लेसमेंट है वो किस साइड होगा, ठीक है, ये अपने पढ़ा था। अब आज जो अपना टॉपिक है वो टॉपिक आप देखो क्या है कि पृथ्वी से ऊपर की ओर फेंकी गई वस्तु पर कोरियोलिस बल व कोरियोलिस विस्थापन, Coriolis force and displacement on bodies thrown upward from earth, यानी अर्थ से अपने अब बॉडी को क्या करना है, अपवर्ड फेंकना है, यानी ऊपर फेंकना है, ठीक है, ऊपर थ्रो करना है। तो तब अपने को निकालना है कि CORIOLIS FORCE और डिस्प्लेसमेंट किस साइड होगा। तो एक चीज मैं आपको CORIOLIS FORCE करने से पहले फिर से याद करवा दूँ कि CORIOLIS FORCE, अ, जो अर्थ है अपनी वो दो पार्ट्स में बंटी हुई है। इक्वेटर लाइन है एक अर्थ के जो बिल्कुल बीच में से सेंटर में से जाती है, वो अर्थ को दो पार्ट में बांटती है। ऊपर वाले पार्ट को नॉर्दर्न हेमिस्फीयर कह देती हैं, हिंदी में उत्तरी गोलार्ध, और नीचे वाले जो पार्ट है उसको अपने साउदर्न हेमिस्फीयर यानी कि दक्षिणी गोलार्ध उसको बोल देते हैं। तो दोनों में ही CORIOLIS FORCE की डायरेक्शन है वो चेंज हो जाती है। तो अपने जितने भी केसेस यहाँ पर पढ़ेंगे, ऐसे तो यानी भी अपने डबल डबल काम करे जाएँ। अपने समझ लिया था कि जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है मतलब उत्तरी गोलार्ध है, उसमें अपने अगर, अ, अपने सामने से किसी चीज़ को देख रहे हैं तो अपने राइट हैंड साइड की तरफ CORIOLIS FORCE लगेगा और कोरियोलिस डिस्प्लेसमेंट डिस्प्लेस इसी साइड हो गया जो ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है। और इसी तरह साउदर्न जो हेमिस्फीयर है दक्षिणी गोलार्ध, उसमें लेफ्ट हैंड की तरफ अपने लगेगा अगर अपने सामने से ऑब्जेक्ट को देख रहे हैं, ठीक है। और एक अपने इक्वेशन निकाली थी, ये इक्वेशन देखो आपके सामने है, आ, मैं आपका निशान ये वाली, ये अपने किसकी निकाली थी, एंगुलर वेलोसिटी ऑफ अर्थ, ठीक है, एंगुलर वेलोसिटी थी अर्थ की। तो इस अर्थ के रोटेशन के कारण, इस एंगुलर वेलोसिटी के कारण ही CORIOLIS FORCE है वो अप्लाई होता है अर्थ पर, मूविंग ऑब्जेक्ट पर ये जो फोर्स है ये अप्लाई होता है, ठीक है, इतनी बात आपको पता होगी। तो अब अपने देखो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से आपने समझना है। PHYSICS जिस बच्चे को समझ में आ गई उसके लिए आसान है, जिसको नहीं समझ में आई उसके लिए सबसे हार्ड सब्जेक्ट है, ठीक है। तो मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता हूँ, हर एक वीडियो में ट्राई करता हूँ कि बच्चों को बहुत ही अच्छे तरीके से और सिंपल वे से समझा सकूँ, ठीक है। तो देखो बच्चों, इसमें अपने देखो we know that for earth, ठीक है। अब नीचे आप ब्लैक कलर वाले पेन से जो लिखा हुआ अर्थ के लिए जो ओमेगा वेक्टर होता है अर्थ के लिए, ये, ये वैल्यू होती है omega cos lambda, cos lambda J dash cap plus omega sine lambda K dash cap, ठीक है। अब I dash जे डैश ये तो अर्थ के प्लेन में होते हैं, के डैश कैप क्या होता है, अपवर्ड होता है डायरेक्शन, ठीक है। जैसे आई जे के होते हैं वैसे एक्स वाई जेड एक्सिस होते हैं, उसी के अलॉन्ग होते हैं। अब नेक्स्ट है, क्योंकि वस्तु ऊपर फेंकी गई है तो टी समय बाद इसका वेग, object is thrown upward so its velocity after time T is, यानी अपने ऑब्जेक्ट को क्या किया है, अपवर्ड डायरेक्शन में फेंका है, यानी वस्तु को ऊपर की ओर फेंका है। तो इस पर टी टी टाइम बाद, टी टाइम के बाद इसकी जो वेलोसिटी होगी, वेग होगा इसका, वो क्या होगा, ठीक है। तो वो देखो क्या होगा, आपको, आपने न्यूटन्स फर्स्ट ये इक्वेशन पढ़ी होगी, v is equal to U plus A T, ठीक है। तो वही इक्वेशन मैं यहाँ पर लगाने जा रहा हूँ कि यहाँ पर जो v vector होगा, वेलोसिटी होगी, ठीक है, वो, वो वेलोसिटी आपके पास हो जाएगी v vector is equal to यहाँ पर u, u minus और यहाँ पर हो जाएगा जी टी और ये हो जाएगा बच्चों के डैश कैप आपके पास, ठीक है। अब आप कहोगे कि सर आपने ये कैसे लिखा, तो इसके लिखने का रीज़न ये है, देखो यहाँ पर वैसे तो ये वाली इक्वेशन लाई लगाई है मैंने, v is equal to U plus A T, ये इक्वेशन होती है सिंपली, तो ये इक्वेशन न्यूटन की अप्लाई किया। अब बीच में माइनस आया तो टाइम तो माइनस का होता नहीं है, अब a minus का हो सकता है। तो अर्थ के लिए a की वैल्यू क्या होती है, g के इक्वल आती है। अर्थ के लिए a है वो g के इक्वल होता है, और g किस साइड में लगता है, क्योंकि अर्थ हर एक ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ क्या करती है, अट्रैक्ट करती है, अपनी तरफ खींचती है। तो g को अगर ऑब्जेक्ट आपका नीचे आ रहा है तो g को अपने पॉजिटिव लेते हैं, और ऑब्जेक्ट अगर अपने अर्थ के ऊपर जा रहा है तो अब अर्थ तो उसको फोर्स किस साइड लग रहा है, अर्थ की, अर्थ जो फोर्स लगाती है, ग्रेविटेशनल जो फोर्स होता है वो तो क्या कर लग रहा है, नीचे की साइड लग रहा है, डाउनवर्ड लग रहा है, लेकिन ऑब्जेक्ट अपना ऊपर जा रहा है, ठीक है, मतलब वस्तु ऊपर जा रही है, तो इस कारण अपने जी यहाँ पर माइनस का लिया है। आप लिख भी सकते हो कि here G is equal to आपने माइनस जी लिया हुआ है, क्योंकि अपवर्ड डायरेक्शन के कारण, अपवर्ड। ऐसी चीज़ें आप, मैं पूरी नहीं, वैसे हिंट के तौर पर आपको बताता हूँ, आप हिंट के तौर पर लिख सकते हो ये सारी चीज़ें, ठीक है ना। तो इनको रफ कर देता हूँ जो मैंने वैसे लिखे हैं। तो आपको उम्मीद है समझ में आ गई होगी। अब अब एक चीज़ और आपके दिमाग में आ सकती है कि सर जो आपने साथ में के डैश कैप लिखा है ये क्या लिखा है। तो देखो ऑब्जेक्ट आपका कहाँ जा रहा है, ऊपर जा रहा है, अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है। तो अपवर्ड डायरेक्शन देखो, अगर मैं आपको पेन से समझाऊं, जैसे ये दो पेन है तो ये अर्थ के प्लेन में है, तो एक इसमें से आई का I dash cap होगा और एक जी डैश कैप होगा, इसी तरीके से होंगे। ये अर्थ के प्लेन में है तो आई और जी, और तीसरा जो एक्सिस होगा वो इसके क्या होगा, अपवर्ड होगा ऐसे, ठीक है ना। दो तो ये हो गए मान लो अर्थ के प्लेन में, और एक ऐसे होगा, वो अपवर्ड डायरेक्शन में होगा। तो अपवर्ड डायरेक्शन के कैप है, के डैश कैप ले रहे हैं, तो अपने ऑब्जेक्ट है वो कौन सी डायरेक्शन में जा रहा है, के डैश कैप में जा रहा है, तो इस कारण के डैश कैप यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो इतनी बात समझ में आ गई होगी। वेलोसिटी अपने लिख ली, ओमेगा लिख लिया। अब अपने जानते हैं कि CORIOLIS FORCE, कि CORIOLIS FORCE, CORIOLIS FORCE का जो फॉर्मूला होता है वो आपने पढ़ा हुआ है, F C vector is equal to minus two M और साथ में क्या होता है ओमेगा वेक्टर और क्रॉस में वी वेक्टर, ठीक है। ये किसका फॉर्मूला होता है, CORIOLIS FORCE का अर्थ के लिए। तो अब अपने इसमें क्या करते हैं, वैल्यूज पुट कर देते हैं। अपने पास ओमेगा वेक्टर की वैल्यू भी है, वी वेक्टर की वैल्यू भी है, तो F C vector is equal to आपके पास क्या आ जाएगा, माइनस टू एम बाहर रह जाएगा, ठीक है। यहाँ पर अपने क्या बनाएँगे, डिटर्मिनेंट बनाएँगे, मतलब सारणिक, I dash cap, J dash cap और साथ में यहाँ पर के डैश कैप आ जाएगा, ठीक है। हो सकता है ये मेरी फोटो के पीछे चला गया हो, थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ इसको। तो यहाँ पर सबसे पहले ओमेगा वाले, तो ओमेगा में जे जे डैश और के डैश थे, ये था ओमेगा कॉस लैम्डा और ये था ओमेगा साइन लैम्डा, ठीक है। और ये ज़ीरो, ये ज़ीरो और ये है you minus G T, यही है ना आपके पास u minus G T V vector वाला, जिसमें ओनली के डैश कैप है, ठीक है। तो अब अपने इसका क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं। तो देखो जब आप I dash cap का करोगे तो ये I dash वाली लाइन को छोड़ दोगे, ठीक है, जो आपके पास ये I dash वाली लाइन है इसको छोड़ दोगे तो ये हो जाएगा क्रॉस प्रोडक्ट, कोई बात नहीं। लेकिन जे डैश वाला जब करोगे तो यहाँ पर दोनों जीरो है और इन दोनों जीरो का के डैश वाले के साथ जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जीरो आएगा। बिल्कुल इसी तरीके से के डैश वाले का करोगे जब आप क्रॉस प्रोडक्ट तो फिर दोनों जीरो आ जाएँगी। मतलब इसमें ओनली I dash cap का ही क्या होगा, यहाँ पर क्रॉस प्रोडक्ट होगा। तो जो इसका रिजल्ट आएगा क्रॉस प्रोडक्ट का, F C vector is equal to minus two M.
और omega cos lambda u minus g t और साथ में यहाँ पर क्या आ जाएगा, I dash cap, ठीक है, ये आएगा बस और कुछ नहीं आएगा। बाकी सारे प्लस में, अगर प्लस में जीरो लिखना चाहो आप, प्लस जीरो प्लस जीरो ये लिख सकते हो आप। तो दोबारा से अगर F C vector is equal to minus two M U minus G T, अगर बड़ा ब्रैकेट लगाने की ज़रूरत ही नहीं है यहाँ पर, minus two M U minus G T और साथ में आ जाएगा कॉस लैम्डा और I dash cap यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो अब अगर अपने यहाँ पर CORIOLIS FORCE देखें तो सॉरी यहाँ पर और एक चीज़ रह गई है ओमेगा, ठीक है, ओमेगा, ये ओमेगा कॉस लैम्डा यहाँ पर लिख दिया। तो इसको थोड़ा सा अगर मैं एडजस्ट करके लिखूं तो देखो माइनस का साइन मैं अंदर भेज देता हूं डायरेक्शन के, क्योंकि माइनस हमेशा डायरेक्शन के कारण ही आता होता है। किसी भी, अ, अगर अपने डेरिवेशन में माइनस आता है तो वो डायरेक्शन के कारण आता है। तो इसको माइनस I dash cap लिख सकता हूं मैं। तो माइनस I dash cap यहाँ पर आपके पास आ गया। तो माइनस I dash cap का मतलब क्या है कि अगर आप ऑब्जेक्ट को ऊपर फेंक रहे हो, जैसे मान लो, अ, आप यहाँ से यहाँ पर खड़े हुए हो और ऊपर फेंक रहे हो ऑब्जेक्ट को, तो उसकी जो डायरेक्शन हो जाएगी बच्चों, वो डायरेक्शन आपके पास कौन सी हो जाएगी, यहाँ पर minus I dash cap direction हो जाएगी। तो ये डायरेक्शन वैसे बनेगी कौन सी, आप, अ, माइनस I dash cap जो डायरेक्शन बनेगी, ये डायरेक्शन यहाँ पर बन जाएगी वेस्ट डायरेक्शन। कौन सी बनेगी, वेस्ट डायरेक्शन बन जाएगी, ठीक है, वेस्ट डायरेक्शन। तो ये आपके पास, अ, जो इसका फॉर्मूला है वो आ जाएगा आपके पास कि जो CORIOLIS FORCE है वो आपका इस तरीके से इस पर अप्लाई होता है, ठीक है ना, CORIOLIS FORCE। तो अब अपने अगर ये तो CORIOLIS FORCE का फॉर्मूला आ चुका है यहाँ पर, किसके लिए कि अगर आपने ऑब्जेक्ट को क्या किया हुआ है, अपवर्ड फेंका हुआ है, अ, तो उसके लिए जो CORIOLIS FORCE है। अब बात करता हूं मैं यहाँ पर अगर एक्सेलरेशन की, ठीक है, CORIOLIS acceleration, CORIOLIS acceleration. तो CORIOLIS acceleration की बात करते हैं अगर अपने, तो CORIOLIS acceleration अपने क्या करेंगे, F is equal to M A होता है, ठीक है। तो A, अ, यहाँ पर अगर अपने इस M को हटा दे तो बाकी सारी बची हुई चीज यहाँ पर क्या है, एक्सेलरेशन है। तो मैं एक्सेलरेशन के लिए यहाँ पर ए सी लिखता हूँ, ए सी, ठीक है। वेक्टर नहीं लगाऊँगा, ओनली इसका मैग्नीट्यूड लूँगा, क्योंकि, अ, अपने क्या करना आगे इसका डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन भी करना है। तो ये आ जाएगा two omega U minus G T और कॉस लैम्डा। अगर आप देखो डायरेक्शन लेना चाहो तो ले भी सकते हो, यहाँ वेक्टर लगा दो, यहाँ माइनस आई कैप, क्योंकि फोर्स और एक्सेलरेशन की डायरेक्शन तो वही आएगी, ठीक है। तो ये आ जाएगी आपके पास।
तो इतनी बात समझ में आ गई। ये है कोरियोलिस एक्सेलरेशन आपके पास। तो कोरियोलिस एक्सेलरेशन आपने निकाल लिया है। अब उसके बाद जो बारी आती है आपके पास कोरियोलिस एक्सेलरेशन के बाद, जो नेक्स्ट चीज आती है अपने यहाँ पर निकालना डिस्प्लेसमेंट। तो डिस्प्लेसमेंट की मैंने आपको तरीका बताया हुआ है डिस्प्लेसमेंट निकालने का, वैसे ठीक है ना, तरीका आपको बताया हुआ है। सबसे पहले फोर्स, फोर्स से अपने क्या निकालते हैं, एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन से वेलोसिटी, वेलोसिटी से डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट। और अपने क्या करेंगे, फोर्स से, फोर्स को जब अपने मास से डिवाइड कर देंगे एक्सेलरेशन आ जाएगा, इसका इंटीग्रेशन कर देंगे वेलोसिटी आ जाएगी, वेलोसिटी का इंटीग्रेशन कर देंगे डिस्प्लेसमेंट आपके पास आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये प्रोसेस है एक किसके लिए कि अगर अपने डिस्प्लेसमेंट को निकालना है, ठीक है। फिजिक्स में ये प्रोसेस बहुत जगह काम आती है। आपको ये वैसे याद रखना है कि अगर अपने कहीं फोर्स दिया और आपको डिस्प्लेसमेंट पूछा है, वैसे तो वर्क वाले से भी निकाल सकते हो, लेकिन जब वर्क नहीं दिया वो अपने को यहाँ पर वर्क से लेना देना ही नहीं है, ठीक है। तो अब देखो अपने को क्या करना है कि वेलोसिटी निकालनी है, तो अपने यहाँ पर क्या करते हैं, लिखते हैं integrating, integrating both sides with respect to t। T के रिस्पेक्ट अपने क्या करते हैं, दोनों साइड्स को इंटीग्रेट कर देते हैं। तो देखो एक्सेलरेशन को जब लेफ्ट हैंड साइड यानी जो एक्सेलरेशन है उसको जब अपने करेंगे तो ये तो वेलोसिटी बन जाएगी, क्या बन जाएगी, ये वेलोसिटी बन जाएगी, ये टू ओमेगा यहाँ पर पड़ा रहेगा, ठीक है। अब t के रिस्पेक्ट किया है तो t वाले का ही होगा, तो अपने यहाँ पर अंदर u के साथ t आ जाएगा, क्योंकि अगर मान लो 2 का इंटीग्रेशन आप करते हो t के रिस्पेक्ट 2 इंटू डी टी, तो आप इसको 2t लिखते हो क्योंकि 2 तो बाहर आ जाता है, ठीक है, और ओनली dt का होगा इंटीग्रेशन, तो वो क्या आ जाएगा t। तो बिल्कुल वही चीज़ यहाँ पर अप्लाई हो जाएगी आपके पास। क्या हो जाएगा कि <clears throat> जो इंटीग्रेशन है आपके पास यू, यू का, वो यू टी बन जाएगा। अब माइनस में जी और टी का क्या हो जाएगा, टी स्क्वायर अपॉन टू, ठीक है, ये हो जाएगा, और साथ में कॉस लैम्डा। अब आप कहोगे कि sir omega two omega cos lambda का नहीं हुआ तो ये मल्टीप्लाई में है, तो मल्टीप्लाई वालों का नहीं होता, ठीक है ना, प्लस माइनस वालों का होता है। तो अब देखो नेक्स्ट चीज, ये आपके पास क्या आ गई, वेलोसिटी आ गई है, ठीक है, और साथ में एक चीज और आएगी यहाँ पर, कांस्टेंट आ जाएगा सी, या सी वन आप लिख सकते हो, क्योंकि ये एक इंडेफिनेट इंटीग्रल है, मतलब अनिश्चित समाकलन है और इसमें सी आता है। तो अब इसके बाद इस सी को हटाने के लिए नाउ At t is equal to zero time, t is equal to zero time अगर अपने यहाँ पर रखें तो यहाँ पर t is equal to zero, यहाँ पर t is equal to zero, तो यहाँ रखेंगे तो उस टाइम जो ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी थी वो वेलोसिटी भी क्या थी, ज़ीरो थी। कारण जब आपने ऑब्जेक्ट को ऊपर फेंका ही नहीं है तो उसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, ज़ीरो ही होगी। समझ आई बात? तो बिल्कुल स्टार्टिंग इनिशियल टाइम की बात कर रहे हैं, इनिशियल टाइम में t is equal to zero पे वेलोसिटी ज़ीरो, क्योंकि उसको ऊपर फेंका ही नहीं है, ठीक है। तो v c is equal to zero, तो t is equal to zero और v c is equal to zero इस ऊपर वाली इक्वेशन में पुट कर दो, इसमें दोनों में। तो इसमें अपने जब पुट करेंगे तो जो यहाँ पर c1 की वैल्यू आ जाएगी वो क्या आ जाएगी, ज़ीरो आ जाएगी, ठीक है। तो अपने यहाँ पर लिख सकते हैं अब, तो वी सी जो आपका बनेगा वो बनेगा two omega U T minus G T square upon में टू और कॉस लैम्डा, ये बन जाएगा, ठीक है। देखो ऊपर मैं इक्वेशंस को नंबर लगा देता हूँ यहाँ पर, ये फर्स्ट इक्वेशन है फोर्स वाली, ठीक है, एक्सेलरेशन वाली यहाँ पर सेकंड इक्वेशन है, और जो वेलोसिटी वाली है, क्योंकि आगे इक्वेशंस अपने काम आ जाएंगी, तो वेलोसिटी वाली को थर्ड इक्वेशन यहाँ पर दे देते हैं अपने, ये थर्ड इक्वेशन आ गई आपके पास, ठीक है। अब वेलोसिटी तक तो पहुंच गए, अब बात आती है डिस्प्लेसमेंट की। तो डिस्प्लेसमेंट निकालना है तो दोबारा से integrating, integrating equation third, equation third का अपने दोबारा से इंटीग्रेशन कर देते हैं विद रिस्पेक्ट टू टी, वही, ठीक है। तो अब अपने जब इसका इंटीग्रेशन करेंगे यहाँ पर, तो जो इंटीग्रेशन आएगा इसका वो देखो क्या आएगा, वी सी, सबसे पहले left hand side V C, तो वी सी तो अब डिस्प्लेसमेंट में चेंज हो जाएगा, और डिस्प्लेसमेंट जो आपकी बुक में यहाँ पर दे रखा है वो एक्स डैश दे रखा है, ठीक है। तो जो यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट आएगा वो आपके पास यहाँ पर x dash, x dash c, ठीक है, x dash c is equal to two omega, bracket वाले का ही होगा ओनली इंटीग्रेशन, ठीक है, और कॉस लैम्डा यहाँ पर लिख दो, ये तो आप पहले ही लिख दो। अब u, u का तो नहीं, u तो बाहर, t का क्या हो जाएगा टी स्क्वायर अपॉन टू, तो ये बनेगा u t square upon two minus में। अब ऊपर देखो आप g t square upon two है, तो जी अपॉन टू तो पड़ा रहेगा, अब टी स्क्वायर का होगा और टी स्क्वायर का होगा टी क्यूब अपॉन थ्री, तो नीचे टू पहले से पड़ा है, एक थ्री और आ जाएगा, तो जो इसका हो जाएगा इंटीग्रेशन वो मैं आपको डायरेक्ट यहाँ पर लिख देता हूँ, जी टी क्यूब और अपॉन में क्या बन जाएगा, सिक्स बन जाएगा, ठीक है ना, ये आ जाएगा आपके पास। और प्लस में यहाँ पर एक चीज और आ जाएगी सी टू, जो यहाँ पर नेक्स्ट कांस्टेंट आ जाएगा, ठीक है ना। थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ और आपको और पता लग जाएगा। तो।
ये रहा, ठीक है ना, कॉस लैम्डा प्लस में सी टू आ जाएगा। अब दोबारा से अपने को वही चीज़ यहाँ पर अप्लाई करनी पड़ेगी। अब क्या अप्लाई करेंगे अपने, पहले मैं इक्वेशन लिख देता हूँ दोबारा से कि x dash c is equal to, देखो जो डिस्प्लेसमेंट आया अपना, अ, x dash c, अ, x dash c is equal to, अ, जो यहाँ पर आया है two omega cos lambda, two omega cos lambda और U T square upon two और माइनस में जी टी क्यूब अपॉन में सिक्स आ गया, ठीक है, ये इक्वेशन आई थी। अब इसमें प्लस में सी टू लगाया हुआ है, सी टू लगाया, तो अब इसमें वही अपनी इक्वेशन, अ, सॉरी जो कंडीशन है वो अप्लाई करते हैं कि at t is equal to zero time पे जो t is equal to zero time है उस पे डिस्प्लेसमेंट कितना था, एक्स सी डैश। तो अब t is equal to zero time पे आपने ऑब्जेक्ट ऊपर ही नहीं फेंका, तो जब ऊपर नहीं फेंका तो डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, जीरो होगा, ठीक है। तो वेलोसिटी जीरो है तो डिस्प्लेसमेंट भी जीरो, तो इसका मतलब सी टू भी यहाँ पर जीरो आ जाएगा। तो जो एक्स डैश सी लास्ट में बनेगा आपके पास वो ये बनेगा, अरे मैं उल्टा लिख देता हूँ, सी नीचे और ये ऊपर, ठीक है। तो ये बनेगा टू ओमेगा कॉस लैम्डा और साथ में U T square upon two minus में जी टी क्यूब अपॉन में सिक्स, ठीक है। और ये इक्वेशन नंबर फोर बन गई है आपके पास, ठीक है। इसको अपने, अ, डब्बे में बंद कर देते हैं, डब्बा लेते हैं यहाँ से, ये ले लिए डिब्बा और इसके अंदर कर दिया इसको बंद, ठीक है, ठीक है ना। तो ये आपके पास आ गया है कोरियोलिस डिस्प्लेसमेंट। तो ये तो इतना ही है। अब आपकी जो बुक है, बुक में मैं देख रहा हूँ कि ये फॉर्मूला थोड़ा सा और तरीके से दिया हुआ है, ठीक है ना, थोड़ा सा और तरीके से। तो इसको, अ, बुक के हिसाब से मॉडिफाई करते हैं। वैसे तो ये फॉर्मूला बिल्कुल सही है, ठीक है, लेकिन बुक के हिसाब से इसको सेट करते हैं थोड़ा। देखो अपने अगर अंदर यहाँ पर फिर वही आदत, आदत से मजबूर हो जाता है व्यक्ति, तो टू ओमेगा कॉस लैम्डा, अंदर एलसीएम ले लो आप, अंदर एलसीएम आएगा छः, ठीक है, और यहाँ पर थ्री यू टी स्क्वायर बन जाएगा और माइनस में जी टी क्यूब बन जाएगा। अब इस टू से ये वाला सिक्स कैंसिल होके थ्री बचेगा यहाँ पर, तो जो एक्स सी डैश बनेगा वो आपके पास बन जाएगा omega cos lambda upon three और three U T square minus में जी टी क्यूब।
समझ आई बात? ये फॉर्मूला आ गया है एक आपके पास, इसको इक्वेशन नंबर फाइव दे दो यहाँ पर, ठीक है। अब एक फॉर्मूला और आपको गिवन है। अब वो फॉर्मूला कौन सा है कि वो फॉर्मूला आपके पास है हाइट की फॉर्म में, हाइट की फॉर्म में। तो हाइट अगर अपने निकाले यहाँ पर तो आप देखो कि जो हाइट होती है हाइट की फॉर्म में है या फिर हाँ, हाइट की फॉर्म में ही है फॉर्मूला आपके पास, ठीक है। तो ये देखो फॉर्मूला अपने नेक्स्ट लिखते हैं, ये है स्पेशल केस, मैंने स्पेशल केस इसका बना दिया है, आपकी बुक में तो नहीं दिया हुआ है स्पेशल केस इसका। तो इसमें क्या दिया हुआ कि if a body reaches the ground in T second then displacement is, यानी कि अगर कोई बॉडी है वो टी सेकंड में अर्थ पर पहुँचती है, मतलब आप अब समझो एक बार इसको देखो, बुक में जो फॉर्मूला दिया हुआ है वो समझते हैं कि यहाँ से ऊपर जाती है, मान लो ये ग्राउंड है, ग्राउंड से ऊपर फेंकी आपने, ये बिल्कुल पीक पॉइंट था और पीक पॉइंट से दोबारा ये क्या आएगी, ग्राउंड में आएगी। तो इस ऊपर जाने में ये अपवर्ड है और इस ये डाउनवर्ड, मतलब कि जहाँ से फेंकी वहीं वापस आने में उसको टी टाइम लगता है। टोटल टाइम कितना लगता है, टी। ऊपर फेंका फिर वो नीचे आई, तो ऊपर फेंका नीचे आई, इतने टोटल में कितना टाइम लगा उसको, टी टाइम लगा, ठीक है। तो इस टोटल टी टाइम में वो, वो कितनी डिस्प्लेसमेंट हुआ उसका, उसका डिस्प्लेसमेंट, तो उसका डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे जीरो हुआ, क्योंकि आपके पास ही बॉडी थी, आपने ऊपर फेंकी, आपके पास दोबारा आ गई है, तो डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ, जीरो हुआ, जितनी ऊपर गई थी उतनी नीचे आ गई वो, तो डिस्प्लेसमेंट यहाँ पर जीरो। तो ये कंडीशन यहाँ पर दी हुई है, ठीक है ना, बुक में ये कंडीशन दी हुई है और इस हिसाब से अपने को जो फॉर्मूला है वो अपने को निकालना है टी की फॉर्म। टी की फॉर्म में तो आपको चलो दिया है, स्पेशल केस में यहाँ पर लिख देता हूँ, आप समझ जाओगे। स्पेशल केस, स्पेशल केस यहाँ पर दिया हुआ है कि if a body reaches the ground in T second, in T second then displacement is, then displacement is.
यानी टी सेकंड में बॉडी क्या है, नीचे आती है, ग्राउंड पर है, तो इसका डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा। तो अब अपने क्या है यहाँ पर इस केस में s is equal to आपके पास जीरो है, s क्या है यहाँ पर जीरो है, और जो यहाँ पर टाइम है आपके पास वो t है, टाइम कितना है, t है, टोटल टाइम। तो अपने अगर सेकंड इक्वेशन लगाएँ यहाँ पर s is equal to U T plus half A T square, या यहाँ पर अब अपने ऊपर फेंक रहे हैं ऑब्जेक्ट को तो U T minus half G T square, ठीक है। तो इससे अगर अपने निकालें तो s is equal to zero put करो तो U T minus half G T square is equal to zero, या यहाँ से अगर अपने निकालें तो U T is equal to half G T square. ये मेरी फोटो के पीछे आ गया होगा, ऊपर कर देता हूँ इसको। तो जब ये यहाँ से टी से टी कैंसिल हो जाएगा और टी की वैल्यू निकाल लो आप, तो अगर टी की वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे तो वो आ जाएगी टू you upon में जी, टू you upon में क्या आ जाएगा, जी आ जाएगा। और इस इक्वेशन को putting this value, putting this value in equation five, इस जो वैल्यू है इसको आप क्या करो इक्वेशन फाइव में पुट कर दो, ठीक है ना। तो जब आप इक्वेशन फाइव में इसको पुट करोगे तो x dash C is equal to आपके पास ओमेगा कॉस लैम्डा अपॉन में थ्री, और यहाँ पर आपके पास थ्री you और साथ में क्या था आप देखो आप टी स्क्वायर और टी क्यूब, तो टी की वैल्यू आपके पास क्या आ गई है, टू you upon जी आ गई है, तो टी स्क्वायर की वैल्यू जो यहाँ पर आ जाएगी वो आ जाएगी फोर you square और अपॉन में जी और माइनस में जी और एट you cube और अपॉन में यहाँ पर, यहाँ पर जी स्क्वायर आएगा और यहाँ पर आ जाएगा जी क्यूब आ जाएगा, ठीक है, ये आ जाएगी वैल्यू। अब आप देखो इसमें जो कैंसिल हो रहा है वो कैंसिल कर दो और कोई कॉमन वगैरह आ रहा है वो कॉमन वगैरह ले लो, तो ये आ जाएगा ओमेगा कॉस लैम्डा अपॉन में थ्री और ये आ जाएगा यहाँ पर बारह you cube upon में जी स्क्वायर और माइनस में ये जी से ये इसकी पावर कैंसिल दो रह जाएगी, आठ you cube upon में जी स्क्वायर, बिल्कुल एक जैसे बढ़ रहे हैं तो बारह में से आठ गए चार, ठीक है। तो x C dash is equal to आपके पास आ जाएगा ओमेगा कॉस लैम्डा और अपॉन में थ्री और इनटू में फोर you cube और अपॉन में जी स्क्वायर, ठीक है, ये आ जाएगा आपके पास जी स्क्वायर। और यहाँ से जब इसको सेट करके लिखेंगे x C dash is equal to, देखो आ, एक चीज मैं यहाँ पर आप देखो इसको जी क्यूब लिख दूं, जी क्यूब और जी गुणा में यहाँ पर लगा दूं, जी गुणा में यहाँ पर लगा दूं, तो बिल्कुल सही है ना। तो ये बन जाएगा देखो four by three, four by three G omega cos lambda और ये बन जाएगा you upon जी की क्यूब, ठीक है। ये यहाँ पर थोड़ा सा आपने क्या कर दिया, इसको सेट करके बना दिया है फॉर्मूले को। तो ये आपके पास कोरियोलिस का यानी इसका एक्सेलरेशन का फॉर्मूला, सॉरी डिस्प्लेसमेंट का फॉर्मूला आ गया है। तो ये फॉर्मूला आपका किसकी फॉर्म में है बच्चों, ये फॉर्मूला आपके पास है विदाउट टाइम की फॉर्म में, ठीक है, टाइम की फॉर्म में नहीं है इसमें, इसमें टाइम नहीं है, आप देख लो। तो ये आज की वीडियो में इतना ही था, बाकी अपने नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो मुझे उम्मीद आपको समझ में आ गया, अगर टॉपिक समझ में आया तो आगे शेयर जरूर करना। Thank you, have a nice day प्यारे बच्चों।